तो जब एरोप्लेन में थे उतरने लगे इन्होंने बोला कि उधर हमको कोई जानते हैं तो हमने नाम पूछा क्या है इन्होंने नाम बताया आपका उसके बाद मेरी खांसी खड़ा उसके बाद खांसी इतनी कम हो गई कि अभी मैं ये सब घुमाओं कर हम मिला देखने गए उ सब्सके बाद में देखने को कि अब्सकी तो जब फूछते नाम कर देंगे जा रहें वो तो बच गया मैं नहीं बचा मेरे को हो गई है मैं दोगों को सिख्षा देता था अभी शुरू शुरू हुई है अब तीन दिन लेकर आएंगे आपका यह दिन की आप रिडिंग तो थी आपको लग रहा होगा इससे कि इसके डाइब टीज के बैटर रहे इसमें बाद में लेता हूं आप से वो मैंने ये बाद नोट पड़ा तो में को पता चला किया तो ये दोनों का आप से ना उस्त आपको कोई सारी बीमारी नहीं है ये खांसी की उसमें कोई बीपी का सार्ट है जो आपको खांसी दे रहा है तो फिलाल के लिए तो आप एक काम करो आदे कप का मतलब आदा कप गरम पान निम्बू के बीज के बराबर नमक डालके सुबह खाले पेट उठते पी लो इस से कंट्रोल हो जाएगे और जब तक आप यह इसका बीपी का सार्ट बढ़ लुए यह उसका रियक्शन है खांसी तो के लिए मुझे तीन देन की रिडिंग चाहिए तो आज कल और परसो जब आए परसो की रिडिंग और मुझे खाली पेट दिखाते हैं सुगर की में दवाई लिग दूंगा सुगर को जो आपने गरम पानी निमबू के शुरूं करती है ere ॐ गाने आक डालता हो जो तुमान ना ना लाए के रुख में मतलब लं अधा ही कप अच्शं आधे पंगे निमबू के बीज ची परसों ऑर निमबू के बीज बूंगा लेकिन ब्यूर्पी का साल्ट बदलवा दीजेए जी सचन सब्सक्राइब